अगर आप भी आए दिन stock market में invest करते रहते हैं कोई ऐसा sector टून रहे हैं जिसने पिछले कुछ time के अंदर अच्छा perform किया है और आने वाले time के अंदर और जादा perform करड़े की उमीद है तो वेल इस वीडियो के इन तक जरूर देखेगा क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम लेकर अगर आप एक इन्वेस्टर है तो शायर आप मजगाउंडॉक की स्टोरी अच्छे से जानते होंगे फिलाल इस stock ट्रेड हो रहा है 2414 रुपे के करीब इसने पिछले एक महीने में अपने investors को 28% का return दिया है और एक साल के अंदर 225% का return दिया है इस share ने अपने shareholders को पिछले साल अगर आप इसी समय की बात करेंगे तो लगबख 400-500 रुपे के करीब इस stock था आज ये 2400 रुपे के करीब है देख सकते हैं क्या जबर्दस return इस stock ने दिखाई है फिलाल इस stock के पास 3 additional submarines बनाने का order मिला हुआ है जनवरी 2024 तक इस company की order book लगबख 35,000 करोड की थी तो आप खुदी समझ सकते हैं कि किस category का stock है और कैसा इसका बविश्य होने वाला है इसके बाद number 2 इस list में आता है कोची shipyard लोग तो ये भी खहते हैं जो stock market में invest करते हैं कि कोची shipyard अगला share market का मजगाओ डॉक बनने वाला है इसने भी ऐसी जबरदस तेजी दिखाई है फिलाल ये एक share 1332 रुपे के करीब trade हो रहा है लेकिन किछले कुछ time के अंदर 400-300 के level से 1300 कब पहुंच गया समय ही नहीं लगा सिर्फ 5 दिनों के अंदर इस share ने अपने share holders को 20% का return दिया है एक महिने के अंदर 50% का return दिया है 6 महिने के अंदर दिया है 95% का return और एक साल के अंदर दिया ह 432% का return अपने share holders को which is actually an unbelievable return और अगर आप इसकी order book की बात करें तो koji shipyard को हाल इमें 500 करोड का एक order मिला है European clients से for a delivery of hybrid service operation vessel यानी SOV company इस vessel को design करेगी construct करेगी और इसका order complete करना है साल 2026 तक तो यानी साल 2026 तक तो company की order book already packed है लेकिन हां आम तोर पर company को order आते रहते हैं which means के भविशे bright है तीसरा इस list में है garden reach shipbuilders and engineers limited ये company भी shipbuilding के अंदर बहुत पुरानी company है फिलाल ये एक share एक हजार 6 रुपे के करीब rate हो रहा है लेकिन इसने पिछले एक महिने के अंदर 27% का return दिया है पिछले 6 महिने के 10% का return दिया है और फिछले एक साल के अंदर अपने share holders को 120% से जादा का return दिया है हाली में इस company ने IRS के साथ एक MOU sign किया है green energy autonomous vessel development के लिए GRSE ने अभी तक देखा जाए तो 785 platforms बना दिये हैं 100 प्लस warships बनाई है इंडिया नेवी के लिए इंडियान कोस्ट गार्ड के लिए government of Mauritius, Seychelles और Seychelles Coast Guard के लिए तो यानि ये company सिर्फ इंडिया में ही नहीं ये company इंडिया की neighboring countries के अंदर भी अपना पर्चम लेराज चुकी है order book काफी strong है और आने वाला time भी इसका strong ही लग रहा है अगला and fourth in this list is knowledge marine and engineering work limited फिलहाल ये एक शिर 1091 रुपे के करीब trade हो रहा है लेक पिछले एक साल के अंदर 68% का return दिया है अब बात करते हैं इस company की details की knowledge marine and engineering works ने शुरुआत की थी अपने business की साल 2015 में फिलहाल ये अच्छा का सा established player है advertising and small craft business segment के अंदर पिछले 5 साल के अंदर इस company ने कई सारे small ship repair units बनाए हैं company को फिलहाल 3 million भारेनी दिनार which is equivalent to 66.38 करोर रुपीज का एक order मिला है भारेन से जिसको फिलहाल एक company पूरा कर रही है लेकिन अब आप ये सोचेंगे कि हमने 4 shares तो बता दिये जिन्होंने बहतरीन return दिया है लेकिन आखिरासा हुआ क्या है sector के अंदर जिसमें average shares ने 100% से जादा return दिया एक साल के अंदर जो फड़ा फट बता देते हैं पिछले कुछ समय से इंडिया आत्म दिरबर भारत मेक इन इंडिया कॉंसेप इंडिजीनियस vessels बनाने की उपर अच्छे से फोकस कर रही है याने की जितने भी watch ships बन रहे हैं सब मरीन से लेके सब कुछ which is related to Indian defense जादातर समान इंडिया के अंदर ही develop हो रहा है और सिर्फ इंडिया के अंदर develop नहीं हो रहा बहुत सारी neighboring countries को Indian developed समान जा भी रहा है export भी हो रहा है इस वज़े से इन सभी इन चारो की चारो companies थे बहुत अच्छा perform किया है प्लस geopolitical situation को देखते हुए you never know कब आपको कौन से vessel की जरुत पर जाए तो again कोई भी country अपने defense sector को सबसे जादा strong बना कर रखती है जिसकी वज़े से ये चारो company फिलहाल बहुत जबरदस growth दिखा रही है तो in short हम यही बोलना चाहेंगे के इस industry का future आने वाले कुछ समय में तो bright ही दिखता है बागी call आपकी है क्योंकि हम आपके पास सिर्फ इंशार shares की information लेकर आए हैं इसमें से किसी में भी invest करने ना करने की कोई direct सला नहीं दे रहे ऐसे और exciting sectors की अगर आपको जानकारी चाहिए उसके लिए आपको follow करना होगा subscribe करना होगा पैसलाइब